फ्रेंड, आप सबको हैप्पी नवरात्र। तो आज हम बनाएँगे तीन चीज़ तीन चीज़ से ऐसा पराठा जो आप खाते रह जाओगे। और अभी नवरात्र चल रहा है तो आपको नवरात्र में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। तो आज हम ऐसा पराठा लेके आए हैं फ्रेंड कि अगर एक बार खाओगे ना तो आपको भूख दम नहीं लगेगी और खाते आपके पेट भरा हुआ रहेगा और इतनी टेस्टी लगता है ये पराठा। और इसके साथ एक हम चटनी भी बनाएँगे। तो आप वीडियो मिस ना करें, वीडियो शुरू से पूरा देखें। और आपको नवरात्र में क्या टेस्टी टेस्टी अगर आपको चटपटा खाने का मन है तो वो ज़रूर बना खाएँ। तो देखिए हमने एक टमाटर कट करके उसको उबाल रही हूँ और उसमें एक हरी मिर्च डाला था मैंने, लाल मिर्च, और दो मैंने आलू लिया है और लौकी लिया है। क्योंकि अगर आप एक टाइम का भोजन कर रहे हो तो ये आप खा सकते हो। और मैंने आलू और लौकी को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और मैंने एक कटोरी साबूदाना पहले से फूलने के लिए डाल दिया, उसको तीन पानी से वॉश कर लिया है। तो मैंने कद्दूकस करके ये देखिए आपको एकदम पतला सा ऐसा कद्दूकस करके आपको इसको निकाल लेना है और अच्छे से पानी को निचोड़ लेना है, एक तो पानी नहीं रहना चाहिए। तो जो लौकी और आलू है हमने दोनों को कद्दूकस कर लिया और ये देखिए हमने इसमें निकाल लिया। अब इसमें हमने थोड़ा सा साबूदाना जो है था वो डाल दिया, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा इसमें हमने थोड़ा सा इसमें हमने सेना नमक डाला है, सेना नमक यूज करें। ये जो टमाटर है वो हम साइड में रख दिया है, वो हमारे टमाटर उबल चुके हैं। तो टमाटर की कैसे चटनी बनाना वो भी आप वीडियो मिस ना करें, वीडियो पूरा देखें। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे डो का। अब इसको हम डो को मिक्स करने के बाद इसको हम साइड में रखेंगे। इसमें अगर आपको ये पराठे नहीं बन रहे तो इसमें आप एक चम्मच कूट कूट का आटा ले सकते हो। तो मैंने एक चम्मच इसमें कॉर्नफ्लावर लिया है, क्योंकि कॉर्नफ्लावर भी फल वो खा सकते हैं आप। तो हमने एक चम्मच इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड किया है और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम साइड में रख देंगे। साइड में रखने के बाद इसमें हम चटनी बनाएँगे। तो चटनी के लिए हमने क्या यूज़ किया है तो वीडियो मिस ना करें। तो ये हमने एक कड़ी पत्ता लिया, कड़ी पत्ता हमने कट करके रखा है। तो कड़ी पत्ता भी डाल लें क्योंकि अच्छा फ्लेवर आएगी। अगर धनिया पत्ता हो तो भी आप डाल सकते हो, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक बार ये पराठे बना के खाएँगे ना भूल जाएँगे, इतना टेस्टी ये पराठा है। और इसमें हम एक टमाटर जो उबला उबाल के रखे थे एक टमाटर, और इसमें एक लाल मिर्च डाला है। बस इसमें हम सेना नमक डालेंगे और आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है और आपकी चटनी बन के एकदम चटपटी तैयार हो जाएगी। और एक बार खाओगे ना ये चटनी इतनी टेस्टी लगेगी पराठे के साथ, तो ये चटनी ज़रूर बना के खाएँ। अगर आप व्रत रखे हो तो इस चटनी का तो ज़रूर बना के खाएँ या पराठे के साथ। तो इसलिए देखिए हमारी चटनी हमने ज़्यादा महीन नहीं किया है, चटनी थोड़ा सा हमने दरदरा रखा है क्योंकि थोड़ी सी जाडी रखी है, क्योंकि जब ये चटनी आप पराठे के साथ खाओगे बहुत ज़्यादा टेस्ट लगते है। तो चलिए पराठे भी बना लेते हैं। तो एक मैंने पराठा बना के आपको दिखा रही हूँ।
एक मैंने पहले से पराठे को सेकने के लिए रख दिया था और ये देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा लग रहा है। हो सके फ्रेंड, अगर पतला, पतले भी पराठे बना सकते हो, मोटे भी, और कितनी अच्छी दिख रही है। तो हमने ये पराठा कैसे बनाया है, चलिए आपको पराठे बना के भी दिखाते हैं। क्रिस्पी एकदम टेस्टी सा ये पराठा बना था। तो इसमें हमने थोड़ा सा हमने इसमें पहले हम घी नहीं डालेंगे और पराठे को जो घोल है वो बीच में रखेंगे और फिर अंगुली के हिसाब से पराठे को फैला लें, क्योंकि जब पराठा एकदम गोल फैलाओगे और पराठा अंदर से एकदम पकना चाहिए। तो देखिए एक बार आप ये पराठे खाएँगे ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी है और आपको नौ दिन का व्रत रख रहे हो तो आपको दम कमज़ोरी भी महसूस नहीं होगी और आपके अंदर से बहुत अच्छा फील आएगा और मतलब ये पराठे खाते हुए आपको बहुत मतलब अच्छा लगेगा। तो एक बार ये ज़रूर ट्राई करें। तो इसके लिए हमने देखिए इस तरह से हमने फैला दिया है और साइड साइड में हम इसमें घी डाल लेंगे कि अगर आप नौ दिन का नौरता रख रहे हैं तो घी में ही खाएं, क्योंकि तेल यूज नहीं करना चाहिए, घी में ही बनाना चाहिए और घी में ही खाना चाहिए। माता जी को भोग लगा रहे हैं तो उस वो भी घी में ही बनाना चाहिए। तो इस तरह से देखिए हमने घी डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसको फ्राई करेंगे और जब हम ये उल्टेंगे तो बहुत अच्छा से क्रिस्पी सा टेस्ट आएगा। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारे पराठे। तो आप अगर आपको और नई नई वीडियो देखना है तो वीडियो को लाइक शेयर बेल आइकन जरूर दबाइए कि आपको हर नई नई रेसिपी का वेकेशन मिल सके। और आपको नवरात्र में आओ क्या नहीं खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, तो हमारे वीडियो पे बने रहें और वीडियो रोज़ हमारा देखें। हम रोज़ नई नई चीज़ बना के डालते रहेंगे। आपको आज क्या खाना चाहिए, आज क्या नहीं खाना चाहिए। तो देखिए हमारी चटनी बन के एकदम रेडी हो चुकी है और एक साइड हमने मीठी चटनी रखा है इमली का, तो आप ये भी चटनी खा सकते हैं नवरात्र में। तो देखिए हमारी एकदम जो रेसिपी है बन के तैयार हो चुकी है। नवरात्र रेसिपी डिश जो आप इस व्रत में खा सकते हैं, बहुत शुद्ध और बहुत मतलब अच्छा सा ये भोजन है। ये खाएं, आपको एकदम कमजोरी और आपके सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो फ्रेंड अगर आपको नया नया वीडियो देखना है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए हम नया नया रेसिपी लेके आते रहेंगे। अगर आपको नई नई वीडियो देखना है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो नया नया वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक से ठीक और बाय।